स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम एक करंट टॉपिक जो भारत का वर-, बढ़ता वर्चस्व इसको दिखा रहा है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है और आप जानेंगे कि भारत कैसे अपनी राय रख रहा है एक ग्लोबल टेबल के ऊपर और वहां पर सबको भारत की बात माननी पड़ रही है। मतलब काफ़ी ज़्यादा ये देखकर खुशी हुई। पहले तुर्की ने कहा कि भारत वालों को स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जा रहा है COP26 के अंदर। आपको पता है कि COP26 का आयोजन किया गया था, अभी हाल फिलहाल में वो खत्म हुई और लास्ट मीटिंग या कहीं लास्ट वाले जो दिन एक बात हुई जिसके अंदर भारत ने ऐसी बात बोल दी जहां पर बहुत सारे जो देश हैं, इवन चाइना और जो भारत का समर्थन करने में आगे रहा कि हाँ हम भारत की बात का समर्थन करते हैं। तो क्या वो बात हुई, कैसे भारत का वर्चस्व बढ़ रहा है, वो सारी बातें आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो ये एक न्यूज आई है जिसमें कहा गया है कि इंडिया एंड चाइना वीकन यानी कमजोर कर रहे हैं एक शपथ को। कौन सी शपथ है भाई? फेज आउट। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एक फ्रेज है, ये आप लोगों को समझना है कि एक ये फेज आउट को कमजोर किया है किसने, इंडिया और चाइना ने। कहां पर? COP26 के एंड में, जो मतलब कि जो COP26 की लास्ट बैठक हो रही थी वहां पर। ओके, थोड़ा सा माहौल बना लेते हैं, थोड़ा सा यानी एक तरीके से मैं समझाऊं तो बैकग्राउंड तैयार कर लेते हैं, फिर ये कहानी सुनने में मजा आएगा कि कैसे स-, भारत ने अपना मतलब कि लास्ट में एक गेम कर दिया है यहाँ पर COP26 के अंदर। तो यहाँ पर 5 टेक अवे हैं कि भैया क्या-क्या हो रही है, क्या-क्या बातें हो रही हैं, हमें इसके बारे में ज्यादा बात नहीं करनी है। मोटा-मोटा तौर पे आपके बारे में रखूंगा मैं यहाँ पे कि क्या करना है, क्या पांच, अ, फाइव टेक अवे यहाँ पे लिए गए हैं, इनसे मिल लीजिए। ये हैं प्रेसिडेंट, इनका नाम है आलोक शर्मा जी। तो ये आलोक शर्मा जी भारतीय मूल के हैं लेकिन हैं ब्रिटेन के। तो ये प्रेसिडेंसी कर रहे थे COP26 के अंदर। कहाँ हो रही थी? Glasgow के अंदर हो रही थी। तो इनकी अध्यक्षता में कुछ ऐसी बात हो गई। देखो मैं यहाँ वीडियो तो लाना चाहता था एक ऐसी जिसमें आलोक शर्मा जी कह रहे थे जी को हमसे गलती उलती हो गई है, माफ कर दीजिए कि हमने भारत को बोलने का मौका दे दिया और हमारी प्रेसिडेंसी के अंदर भारत ने ये चीज बदलाव कर दी है। तो बेसिकली आपको समझना ये है कि यहाँ पर एक फेज आउट करके एक फ्रेज है और आलोक शर्मा जी की मतलब कि अध्यक्षता के अंदर ये चीज बदल दी गई है, एक शब्द बदल दिया गया है। अभी आता हूं उस चीज के ऊपर। ओके, तो क्या-क्या चीजें हुई हैं, क्या-क्या गोल लिए गए हैं, उसके बारे में बात कर लेते हैं एक बार जरा। देखो गोल लिए जो गए हैं, गोल ये लिया गया है कि नेट जीरो और डेढ़ डिग्री यानी 1.5 डिग्री इसको कंट्रोल करो भाई, यानी 1.5 डिग्री से ऊपर नहीं बढ़ने देना है 2100 तक। 2100, अ, मतलब सन 2100 तक टेम्परेचर जो है वो 1.5 डिग्री सेल्सियस से, से ऊपर नहीं जाने देना। अगर आ गया तो भाई ग्लेशियर्स पिघल जाएंगे, पानी का लेवल बढ़ जाएगा, मतलब हर जगह मतलब चीजें बिगड़ जाएंगी, हाथ में नहीं आने वाली हैं चीजें, ऐसा हो जाएगा। तो 1.5 तक ये रखना है, ग्लोबल वार्मिंग कम करनी है, ये सब चीजें इसमें आ जाती हैं। नेट जीरो का मतलब होता है कि देखो ये जो आप कोयले का उत्सर्जन है उसे बंद कर दो। इसके ऊपर आ रहा हूं, इसके ऊपर भारत को फांसने की कोशिश की गई है। इवन मैं कहूं कि जितनी डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनको एक जाल के अंदर फंसाने की कोशिश की गई है, उसमें भारत भी आता है, लेकिन भारत ने उसको उल्टा ही कर दिया है। तो ये नेट जीरो की बात कही गई कि भैया कोयले का उत्सर्जन बंद कर दो, 1.5 डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर ऊपर नहीं बढ़ने देना है। मैंने हम भारत ने कहा ठीक है चलो करते हैं। आ, फिर यहाँ पर पैसे धेले की बात आई कि भैया पैसे पूछे तो ऐसे थोड़ा कम हो जाएगा, आपने कहा कि कम हो जाएगा, मशीनें लगती हैं, मशीनें लगाने के लिए पैसे चाहिए, तो कहा भैया हंड्रेड बिलियन हमें पैसे चाहिए, तो ये बात हुई। दूसरी ये बात हुई भैया इकोसिस्टम को हम बचाएंगे। और तीसरी जो चौथी जो बात हुई है भैया साथ मिलकर हम सब बात करें, मतलब ये काम करेंगे, जितने भी जो देश हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ काम करेंगे। इधर भारत ने कहा है कि नेट जीरो हम कर लेंगे, लेकिन कब तक कर लेंगे? नेट जीरो हमने कहा है कि 2070 तक कर लेंगे, यानी कोयले का उत्सर्जन हम कम कर देंगे या बंद कर देंगे, कब तक? 2070 तक। इधर अमेरिका ने बोला है कि भैया हम कर देंगे 2050 तक कर देंगे। इधर चाइना बोल पड़ा कि हम कर देंगे, देखो 2060 तक कर देंगे। तो सारा खेल जो है वो इसी के ऊपर है, नेट जीरो के ऊपर, यही है पूरा खेला खेला गया है इसके ऊपर। अब क्या हुआ है यहाँ पर, भारत से पूछा कि भाई कैसे कर दोगे तुम बंद, मतलब क्या टेक्निक है बंद करने के लिए? तो भाई ये है कि देखो अगर आपको ये 1.5 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं बढ़ने देना है तो देखो कोयले का उत्सर्जन यानी कहे तो कोयला एकदम बंद करना पड़ेगा। चलो ठीक है भाई। दूसरा, इलेक्ट्रिकल व्हीकल आपको चलाने पड़ेंगे। ऑलरेडी भारत में एक स्कीम चल रही है फेम नाम से, जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल को बढ़ावा दे रही है। फिर कहा है कि भैया हम फॉरेस्ट डिफॉरेस्टेशन को रोकेंगे, यानी जंगल कटाने का, काटने से हम रोकेंगे। इवन हम पौधे लगा दिया करेंगे, एवं हम लगाते भी हैं। भारतीय तो हमारे मतलब पेड़ पौधों के बहुत हम पूजा करते हैं, तो वहाँ हम एक दो पेड़ पौधे तो वैसे ही लगा देते हैं। और फिर कहा है रिन्यूएबल एनर्जी, मतलब रिन्यूएबल एनर्जी बोले तो जो हवा से, पानी से, सूरज से जो एनर्जी बन रही है उनका हम यूज करेंगे। तो ये भारत ने बोला है कि हम ऐसे नेट जीरो को कंट्रोल करने वाले हैं, 1.5 डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर नहीं बढ़ने देंगे, ये चीजें हम करेंगे। तो ये बात हो गई। अब देखो यार, मेन जो है ऑस्ट्रेलिया ने भी कहा कि प्रोमिस करके आया है कि हम नेट जीरो बंद, नेट जीरो कर देंगे। ऑस्ट्रेलिया जैसे देश जहां पर कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, वो बोल रहा है कि हम नेट जीरो कर देंगे। इधर सऊदी अरेबिया बोल रहा है कि हम नेट जीरो कर देंगे। इस नेट जीरो का मतलब समझो, नेट जीरो का मतलब होता है कि भाई जितना कोयला जलाया या जितना कार्बन डाइऑक्साइड निकाला उसको ग्रहण कर लो, कार्बन जितना निकाला उसको ग्रहण कर लो, मेन चीज ये है। तो इसको कैसे करोगे? करने का तरीका ये है, कोयले को बंद ही कर दो। मतलब कार्बन निकल रहा है तो कार्बन को निकलने से कैसे रोकोगे? या तो कोई मशीन लगाओ ताकि सारा का सारा कार्बन वो अवशोषित मतलब अंदर अपने ले ले। दूसरी चीज, अगर वो नहीं है तो कोयले का उत्सर्जन ही, मतलब कि कोयले को निकालना ही बंद कर दो। कोयला जलेगा नहीं तो मतलब कार्बन नहीं निकलेगा, मतलब टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा। और जितनी डेवलपिंग कंट्री है उनको अगर विकसित होना है तो वो विकसित होने के लिए कोयले का ही तो यूज कर रही है, उनकी इकोनॉमी कोयले पे तो टिकी हुई है। अगर वो कोयला बंद कर देंगे तो वो आगे बढ़ेंगे कैसे? तो ये बात होगी। तो देखो ये दो चीजें तो हम कर लेंगे, कोई इसमें टेंशन नहीं है। रुपया लगता है यहाँ पर इलेक्ट्रिकल व्हीकल में, इसमें पैसा बहुत खर्च हो जाता है।
भारत का उत्पादन जो है वो कोयले से चलता है यार, वो नेट जीरो ला कैसे सकते हैं? नेट जीरो लाने का मतलब मतलब कि कार्बन, कार्बन बाहर नहीं आना चाहिए। तो इसके लिए हम करेंगे क्या भाई? तभी तो भारत ने कहा कि देखो हमें टाइम चाहिए, हमें 2070 तक दो और 2070 का टाइम दो, और ऊपर से हमारे पास क्या है, 100 बिलियन रुपए आन दो हमारे पास, हम मतलब 100 बिलियन डॉलर रुपए नहीं, 100 बिलियन डॉलर दो ताकि हम चीजों को कर सकें। अब जैसे मैंने कहा कि भारत ने अपनी अपनी चीजें बता दी कि हम ऐसे ऐसे करने वाले हैं इन चीजों को कंट्रोल करने के लिए। फिर रिपोर्ट निकाली गई, रिपोर्ट निकाली गई। अभी देखो बैकग्राउंड बना रहा हूं कि क्या हुआ है, भारत को फांसने की कोशिश की गई है। फांसने की कैसे कोशिश की गई, एक रिपोर्ट आती है कि कार्बन डाइऑक्साइड कौन निकाल रहा है, सबसे ज्यादा किस देश से कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है, तो उसमें महाशय आते हैं चाइना, जो 26% निकाल रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड। फिर आते हैं यूनाइटेड स्टेट 15%, फिर आते हैं भारत 7%, हमारा देश जो है। फिर आते हैं चौथे नंबर पे रशिया छह पाँच परसेंट के साथ। तो ये देखेंगे सबसे ज्यादा चाइना है, फिर अमेरिका है, फिर इंडिया है। तो ये बात हुई भाई। यहाँ पर जो रिपोर्ट निकाली का देखो भाई तुम सब जो ये जो देश है बहुत ज्यादा कार्बन का उत्सर्जन कर रहे हो, तो कम करना पड़ेगा, कम नहीं बंद करना पड़ेगा। तो ये बात हो गई। फिर आते हैं इसके ऊपर, अब आता है मेन चीज। तो फिर प्रेसिडेंट साहब आलोक शर्मा जी बोले कि भाई देखो हमने इतनी सारी बातें कर ली हैं, बारह तीन, बारह तेरह दिन तक ये जो COP26 चला है, तो हमने ये जो 12-13 दिन तक जितनी बातें की हैं, एक काम करो ना, इसको एक पर्चे के ऊपर रख लो यार कि हम क्या-क्या करने वाले हैं। ये लास्ट दिन की बात चल रही है। आलोक शर्मा जी ने कहा एक पर्चे पे लिख लो ये सारी बातें कि भैया हम क्या करेंगे, क्या बंद करेंगे, क्या चीज़ों को घटाएंगे, कैसे मतलब कि डी 1.5 डिग्री सेल्सियस से ऊपर टेम्परेचर नहीं जाने देंगे। तो ये सारी बातें जो हैं वो एक पर्चे के ऊपर लिख लो, आप एक पेज के ऊपर लिख लो सारे के सारे। ये सारे बैठे हुए थे, मीटिंग हो रही थी, आलोक शर्मा जी ये बात बोल रहे थे। इतने में क्या होता है, इतने में आता है चाइना। चाइना हाथ खड़ा करता है। चाइना के हाथ खड़ा करने के बाद भारत हाथ खड़ा करता है कि देखो, फिर चाइना कहता है कि पहले भारत की बात सुन लो। फिर भारत में जब भारत की बात मतलब हाथ खड़े करते हैं तो भारत की तरफ से जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं भूपेंद्र यादव, भूपेंद्र यादव जी कहते हैं कि देखो सर आपकी बात सारी बात सही है, लेकिन एक छोटी सी ना हम ना कुछ चेंज कर रहे हैं। हम चेंज क्या कर रहे हैं, ये जो वर्ड आपने दिया है ना ये फेज आउट, ये फेज आउट में ना हम थोड़ा चेंज कर रहे हैं। हम फेज आउट की जगह ना हम फेज डाउन कर रहे हैं। भाई जैसे ये बात बोली भारत ने कि फेज डाउन, भारत के पीछे 200 देशों ने भैया ये समझ लो तालियां बजा दी। और ये आलोक शर्मा जी, आलोक शर्मा जी बोले कहाँ गए भाई, आओ आओ वहाँ सामने। हाँ आलोक शर्मा जी बोले ठीक है भाई, जब भारत बोल रहे हैं और भारत का समर्थन करने में लगे हुए हैं तो अब क्या कर सकते हैं, फेज आउट की जगह फेज डाउन कर लेते हैं। अब आपकी सम, आपकी इंग्लिश समझने में शायद दिक्कत हो सकती है कि सर फर्क ही क्या पड़ा फेज आउट की जगह अगर फेज डाउन कर दें। देखो फेज आउट का मतलब है बंद कर दो, खत्म कर दो, मतलब शून्य कर दो, फेज आउट का मतलब। फेज डाउन का मतलब है कम कर दो, चीजों को कम कर लो, मतलब उसको यूज करो लेकिन यूज कब क्या करो, उसका कम यूज कर लो।
मतलब क्या है, देखो भारत जैसा देश जो जिसकी इकोनॉमी टिकी हुई है यार कोयले के ऊपर, जहाँ हम अगर कोयला अगर हमने बंद कर दिया तो भारत की जो क्या कहते हैं कि यहाँ पर बेरोजगारी बढ़ जाएगी, इस्पात जो है वो कोयले के ऊपर चल रहा है, बिजली महँगी हो जाएगी, बेरोजगारी बढ़ रही है, मतलब गाड़ियाँ महँगी हो जाएँगी, महँगाई दो गुनी से तीन गुनी इतनी ज़्यादा हो जाएँगी, तो हम कोयला बंद कैसे कर सकते हैं। तो बात ये थी, देखा जाए तो लास्ट दिन जो ये पर्चे पे एक शपथ लिखवा रहे थे कि देखो आप आपको ये करना है भैया इन देशों को, तो ये जितनी भी डेवलपिंग कंट्री थी उनको फांसने की कोशिश की जा रही थी यहाँ पे। इतने में भारत ने क्या खेल कर दिया, भारत ने ये फेज आउट की जगह पे कहा कि देखो ये फेज आउट की जगह आप एक काम करो, फेज डाउन कर लो भाई। जैसे ये भारत ने बात बोली, इसके जो भारत के पीछे जो है काफी सारे देशों ने समर्थन दे दिया, जिसमें चीन और अमेरिका तो है ही। जैसे ये समर्थन दिया, कहाँ पर है, हम आपको एक बात दिखाता हूँ, ये रही देखो, China defends its decision of joining India on phasing down instead of eliminating coal. मतलब कि चाइना ने डिफेंड किया है भारत के इस प्रस्ताव को कि फेजिंग डाउन करेंगे, ना कि हम एलिमिनेट करेंगे, ये चाइना ने बोल दिया। इधर भाई जिम कैरी भैया कहते हैं कि देखो हम भी क्या कर रहे हैं, ये फेज डाउन फेज डाउन खेलेंगे, फेज आउट हमसे भी ना हो पाएगा, तो ये बात होगी, तो वो हमारी बात का समर्थन करने पहुँच गए। तो अमेरिका ने और चीन ने और इनके अलावा बहुत सारे देशों ने भारत का समर्थन कर दिया कि हाँ फेज डाउन करेंगे, फेज आउट नहीं करने वाले, क्योंकि हमारी तो इकोनॉमी लगी हुई है, आप तो भैया डेवलप्ड कंट्री हो कह सकते हो, हम डेवलपिंग कंट्री और हमें हमारी इकोनॉमी चलानी है। भाई मानते हैं एनवायरनमेंट है कि एनवायरनमेंट को सुरक्षित रखना है, लेकिन एनवायरनमेंट के चक्कर में देश को मतलब देश के जो लोग हैं उनको भूखा थोड़ा मारा जाएगा। कर रहे हैं हम कोशिश, 2070 तक हम कर लेंगे, लेकिन बिल्कुल ही बंद कर दें, देखो भैया ये हमसे ना हो पाएगा, ये भारत ने बात बोल दी साफ तौर पर। तो आप इससे क्या समझे यहाँ पर भाई, इससे पहले क्या हुआ, सिंगापुर ने जब भारत ने ये बात बोली और आलोक शर्मा जी भैया फिर उसके बाद माफी मूफी मांगे तो उन्होंने भारत की बात मान ली। तो फिर सिंगापुर ने कहा कि देखो यार हमने तो कहा था हमसे भी पूछ लो, हमसे तो किसी ने पूछा नहीं, हमारी तो बात किसी ने मांगी मानी नहीं, और भारत ने जैसे ही कहा भारत की बात मान ली गई। आप देखो ना कि भैया भारत का कैसे वर्चस्व बढ़ रहा है कि भारत की बढ़ती हुई पावर की ग्लोबल टेबल पर बैठकर दुनिया के वक्तव्य बदल रहे हैं और कोई रोक नहीं पा रहा है भाई साहब। ये है भारत का बढ़ता वर्चस्व। आप पढ़ रहे हो अखबार तो इस तरीके से पढ़ो कि भारत ने क्या बोला और भारत के पीछे कितने लोग लगे हुए हैं, भारत को कैसे स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जा रहा है। अभी थोड़ी पहले तुर्की ने कहा कि भारत के जहाँ भारत के प्रतिनिधि ठहरे थे तो उनके लिए स्पेशल होटल का इंतजाम किया गया था, बाकी के जो देश थे उनके प्रतिनिधित्व के लिए एक ही होटल में कर दिया गया था और उनके उन प्रतिनिधियों को लेने के लिए एक बस आ रही है, लेकिन भारत के प्रतिनिधियों को लेने के लिए स्पेशल कार आ रही है।
तो ये एक थोड़ा सा बीच भेदभाव किया है, तो ये तुर्की इल्जाम लगा रहा है। एक तरीके से देखा जाए तो भारत का कद ही तो वो बढ़ा रहा है, <laughs> वो अलग बात है कि उसने वो चीज़ें क्यों बोली, लेकिन जो उसने बातें बोली हैं उससे यही पता चल रहा है कि भारत कैसे महत्वपूर्ण एक देश के अंदर शामिल हो चुका है, भारत का वर्चस्व कैसे बढ़ रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों के समझ में आया होगा कि फेज आउट ना करें, फेज डाउन कर दें और भारत का वर्चस्व कैसे बढ़ रहा है। COP26 का लास्ट, अ, जो बैठक थी जिसमें आलोक शर्मा जी थे, जो कहाँ से थे, ब्रिटेन के थे, हैं भारतीय मूल के, उन्होंने लास्ट में अपोलॉजी, अ, मतलब कि माफ़ी मांगी कि भैया हमसे गलती हो गई कि हमने मौका दे दिया ऐसे करने का। तो यहाँ पर देख लीजिए, तो इतनी सारी चीज़ें थी। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को भी और वीडियो को भी सब्सक्राइब कर लें चैनल को। और अगर आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड आपको ये पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में डिस-, अ, टेलीग्राम का लिंक दिया है, साथ ही साथ Facebook Group का, Facebook Page का, सबका लिंक आप लोगों का वहाँ मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। और अगली वीडियो में मिलते हैं। Thank you for watching this video.